इस वीडियो में आप जानेंगे पंजाब इनुविश्टी की लेटेस अफडेट्स रिजल्ट अफडेट्स और साथ ही जानेंगे एड्मिशन नोटिसेज शुरुआत करेंगे आपके में 2024 के रिजल्ट से आपके इस वीग जो आपके रिजल्ट्स आए हैं वह आप यहां पर है रिजल्ट की 16 और 18 डेट की लेटेस्ट अफडेस्ट की बात करें तो आपका फाइनल आंसर की ओफ पीजी लो एंटरेस्ट टेस्ट आ चुकी है प्यू सीटी 2024 का आपका डिजल्ट डिकलियर हो चुका है आपके एक दिन के लिए इसकी जो आपकी डेट थी एक्टेंट की गई है पर इसका जो एक्जाम होगा वो सेम उसी डेट पर होगा आज की जो लेटेस्ट अपडेट है वो है आपके बीए एंटरेस्ट की क्वेस्टन बुकलेट और आंसर की साइट पर अवेलेबल है अब बात करेंगे डूल डिगरी प्रोग्राम 2024-25 के ब्रोशर की तो यह नहां पर अपडेट्स हैं आपके बीए बीएड प्रिपेरिटरी मीडल और सेकेंटरी स्टेज अंडर फोर यह आई टी इपी फोर असेशन 2024-25 सेकेंड पर आपके यूसी आयम ब्रोशर फोर अम्टेक एंड मसी इंस्टूमेंटेशन 2024-25 थार नंबर पर है आपका CDOE dual degree brochure 2024-25 तो जो भी dual degree करने में student interested है उनके लिए यह information imported हो जाती है आपके admissions जो है start हो चुके है 15 date से इसकी full information हम आगे देखेंगे तो जैसे कि आप जानते ही है यूसोल का new name है आपका CDOE means center for distance and online education तो dual degree program क्या है यह आपको opportunity देता है एक साथ 2 degree करने की under UGC dual degree guidelines आपने आप देख रहे हैं इसकी full information यह हैं तो जो भी students interested है two degree program में जिसमें आपकी one regular and one distance mode में रहेगी या फिर आप दोनों बहुत ही distance mode भी कर सकते हैं या फिर आपने one degree program में admission लेना है and one advanced diploma करना है साथ में या फिर आप certificate या फिर आप certificate course करना चाहते हैं together to save their precious year तो आप इस opportunity का फायदा उठा सकते हैं इसमें आपको 11 post graduate programs मिलेंगे आपके 11 advanced diplomas, 4 आपके undergraduate programs रहेंगे and 3 आपके certificate courses जो कि आप कर पाएंगे आपके regular UGPG degree program during session 2024-25 में as per PU guidelines on dual degree तो इसमें अलग-अलग courses के लिए आपकी क्या eligibility criteria रहेगा तो post graduation programs के लिए eligibility है आपकी undergraduate degree होना आपका जुरूरी है आगे आपके subject given है जो कि आप अपने course के according यहाँ पर देख सकते हैं MA, MCOM, MBA के लिए advanced diplomas, eligibility है आपकी undergraduate degree उसके courses यहाँ पर देख सकते हैं आप फिर आपके undergraduate programs के लिए eligibility है फिर आपके undergraduate programs के लिए eligibility है plus two pass फिर certificate courses के लिए eligibility है 12th pass Apply for online admissions at CDOE portal यहाँ पर गिवन है program wise brochure आप यहाँ पर given link पर click करके देख सकते हैं For dual degree guidelines of PU visit CDOE official website यहाँ पर गिवन है admission at CDOE that is 15th July 2024 तो यह थी information आपके dual degree program की होप यह वीडियो आपके लिए helpful रही होगी चैनल पर न्यूँ आए हैं तो subscribe जोर करें वीडियो को like को share करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स वीडियो में जाहिंद में और नेक्से करें वीडियो में में συच्णादी झाहिए